कैसे हो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। इस वीडियो में आप पढ़ोगे प्रश्नावली तेरह दशमलव एक का आखिरी प्रश्न। एक से लेकर सात तक प्रश्न मैंने आपको समझा दिए, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो प्रश्न है, परवीन अपनी कार खड़ी करने के लिए एक संदूक के प्रकार के ढांचे जैसा एक अस्थायी स्थान त्रिपाल की सहायता से बनाना चाहती है, ठीक है, जो कार को चारों ओर से और ऊपर से ढक ले, ठीक। सामने वाला फलक लटका हुआ होगा जिसे घुमाकर ऊपर किया जा सकता है। भाई सामने वाला फलक जो है, पृष्ठ है, वो लटका रहेगा, भाई जब कार अंदर जाएगी तो उसे घुमाकर ऊपर कर दिया जाएगा और कार अंदर चली जाएगी, ठीक है। यह मानते हुए कि सिलाई के समय लगा तिरपाल का अतिरिक्त कपड़ा नगण्य होगा। अतिरिक्त कपड़ा नगण्य होगा, नगण्य का मतलब क्या है, ना के बराबर। सिलाई करते समय जो अतिरिक्त कपड़ा लगेगा ना तिरपाल का, उसको आपको ना के बराबर मानना है, ठीक है, उसे मानना ही नहीं कि वो लगा है। आधार विमाओं चार मीटर गुणा तीन मीटर और ऊंचाई दो दशमलव पाँच मीटर वाले इस ढांचे को बनाने के लिए कितने तिरपाल की आवश्यकता होगी। तो देखिए भाई, चारों दीवारों पर लगेगा तिरपाल और ऊपरी फलक पर यानी ऊपरी पृष्ठ पर तिरपाल लगेगा। तो कुल, कुल मिलाकर पांच पृष्ठों पर तिरपाल लगना है। नीचे की साइड हमारी खाली रह जाएगी, नीचे की साइड में तिरपाल नहीं लगना है। और भाई हमारा ये जो ढांचा है ये किस प्रकार का, संदूक के प्रकार का, मतलब घनाभ के आकार का है। तो हमें क्या करना है, चारों पृष्ठों का क्षेत्रफल निकाल लेना और उसमें प्लस कर लेना ऊपर के पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो आपको अपना उत्तर मिल जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हल में सबसे पहले आप ढांचे की मापें लिख लीजिए। लंबाई जिसे हम एल से दिखाएंगे चार मीटर है, चौड़ाई जिसे हम बी से दिखाएंगे तीन मीटर और ऊंचाई जिसे हम एस से दिखाएंगे दो दशमलव पाँच मीटर है, ठीक है। अब डायरेक्ट आप ढांचे में लगा कुल तिरपाल निकाल लीजिए। तो सबसे पहले लिखिए ढांचे में लगा कुल तिरपाल। तो स्टूडेंट्स कुल कितना तिरपाल लगेगा भाई, ढांचों के चारों दीवारों पर तिरपाल लगेगा और ऊपर तिरपाल लगेगा। तो हमें क्या करना है, ढांचे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालना है और ऊपरी फलक का यानी ऊपरी पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है। दोनों को प्लस कर लेना, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ लिख लीजिए ढांचे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल प्लस ऊपरी सतह या पृष्ठ का क्षेत्रफल, ऊपरी पृष्ठ का क्षेत्रफल, ठीक है, ओके। तो ढांचे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे, घनाभ के पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल के फॉर्मूले से। तो फॉर्मूला है दो गुणा ऊंचाई और ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है, और प्लस ऊपरी पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा भाई, लंबाई गुणा चौड़ाई, क्योंकि घनाभ के जो पृष्ठ होते हैं वो आयताकार होते हैं, है ना। तो ऊपरी पृष्ठ हमारा कैसा, आयताकार है, तो यहाँ पर लंबाई गुणा चौड़ाई मान रख लीजिए दो गुणा ऊंचाई है दो दशमलव पाँच और ब्रैकेट में लंबाई चार प्लस चौड़ाई तीन और प्लस लंबाई गुणा चौड़ाई यानी चार गुणा तीन। सरल कर लेते हैं, दो गुणा दो दशमलव पाँच ये हो जाएगा भाई पाँच, ठीक है, ब्रैकेट हटाएंगे अंदर हो जाएगा सात, बाहर आ जाएगी गुणा, ठीक है भाई, इसका पाँच हो जाएगा, ब्रैकेट हटाएंगे गुणा आ जाएगी, चार प्लस तीन सात होता है, प्लस लगाएंगे चार तिया बारह, तो ये हो जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस प्लस बारह जो कि हो जाएगा आपका सैंतालीस, और मीटर में है तो मीटर स्क्वायर। ओके, तो यही आपका आंसर हो गया। आप लिख लीजिए, ढांचे में लगा कुल तिरपाल बराबर सैंतालीस वर्ग मीटर, वर्ग मीटर बोलिए चाहे मीटर स्क्वायर, बात एक ही है। ये हो गया आंसर। तो उम्मीद करता हूँ सवाल समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में।